नमस्कार, Teachers Academy online coaching institute से मैं हूं अम्बरीश शुक्ल। चलिए शुरू करते हैं पढ़ाई। जी हाँ, अगर आप प्रशासनिक सेवाओं में जाने के लिए आतुर हैं और आपका एक सपना है, एकमात्र लक्ष्य है, तो आज से ही लग जाइए, क्योंकि समय बहुत ही कम बचा हुआ है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने गहमा गहमी के बीच में ही निकाल दिया है अपना एक कैलेंडर, जिसमें 2019 की बची हुई परीक्षाएं और 2020 की कुछ अपेक्षित परीक्षाओं का शेड्यूल उन्होंने जारी किया है। आप देख सकते हैं प्रोग्रामर ग्रेड वन की परीक्षा एक नौ दो हज़ार उन्नीस को तय हुई है। Programmer grade one, grade two computer operator की परीक्षा जो है वो पंद्रह नौ दो हज़ार उन्नीस को है। इसी तरह से कंप्यूटर ऑपरेटर ग्रेड बी की परीक्षा तेरह दस दो हज़ार उन्नीस को है। और जो सबसे बड़ी परीक्षा होने वाली है सम्मिलित राज्य प्रवर अधीन सेवा सामान्य चयन दिव्यांगजन वैकल्पिक विशेष चयन मुख्य परीक्षा 2018 18 दस दो हज़ार उन्नीस को होने वाली है। इसके बाद जो एक बड़ी परीक्षा है जिसका इंतजार बहुत से लोग बहुत समय से कर रहे हैं, और इस परीक्षा का नाम है प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज स्क्रीनिंग परीक्षा, जिसको GDC के नाम से आप जानते हैं। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में आप सीधे नियुक्त हो सकते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के पद पर। ये परीक्षा आयोजित होने जा रही है तीन तारीख ग्यारहवां महीना 2019 को। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीन सेवा PCS सामान्य चयन विशेष चयन प्रारंभिक परीक्षा 2019 तथा सहायक वन संरक्षक एसीएफ क्षेत्रीय वन अधिकारी आरएफओ, जहां पर प्रारंभिक परीक्षा 2019 आयोजित होने जा रही है 15/12/2019 को। अर्थात 15 दिसंबर को एक बड़ी परीक्षा आयोजित होने जा रही है जिसको PCS के नाम से जानते हैं। और वहीं पाँच नंबर पर जो लिखा है प्रवक्ता राजकीय डिग्री कॉलेज, ये परीक्षा नवंबर के महीने में तीन तारीख को आयोजित होने जा रही है। तो दोनों परीक्षाओं के लिए आपको लग जाना चाहिए। बाकी 2020 का कैलेंडर भी दिया गया है। इसमें सहायक अभियोजन अधिकारी, सहायक वन संरक्षक, सम्मिलित राज्य प्रवर अधीन सेवा, सामान्य चयन विशेष मुख्य परीक्षा का भी इन्होंने डेट दे दिया है। और वो क्या है, बीस चार दो हज़ार बीस से जो है वो मुख्य परीक्षा होगी। मतलब आप दिसंबर में प्री दीजिए, फिर जनवरी, फरवरी, मार्च, तीन महीने का गैप है और लगभग तीन महीने बीस दिन का, साढ़े तीन महीने का समय है मेंस के बीच में। सहायक अभियोजन अधिकारी की परीक्षा सोलह पाँच को है। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा PCS प्रारंभिक परीक्षा 2020, तो जो 2020 की परीक्षा होने जा रही है उसके लिए भी इन्होंने डेट घोषित कर दिया है और वो 21 तारीख छठवां महीना, कुल मिला के वो परीक्षा जून में होने जा रही है। तो कहीं ना कहीं वो PCS और आईएएस की परीक्षा का डेट लगभग सेम हो सकता है। सहायक वन संरक्षक क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा 16 को होगी। सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा मुख्य परीक्षा पंद्रह दस दो हज़ार बीस को, मतलब ये दस, दसवें महीने में आयोजित होगी मुख्य परीक्षा। सहायक वन क्षेत्रीय वन अधिकारी मुख्य परीक्षा तीन बारह दो हज़ार बीस को। तो अभी तो यह है, विशेष परिस्थितियों में इसमें परिवर्तन किया जा सकता है।
कुछ नई विज्ञप्तियां आएंगी तो उनके फॉर्म और उनकी परीक्षाएं भी इसी के बीच में कभी न कभी करवाई जाएंगी। तो ये एक खाका उन्होंने तैयार कर दिया है, अब आपको इसी के अनुसार तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। मेरी शुभकामना है आपको और मेरे चैनल से जुड़े रहिए, इस तरह की महत्वपूर्ण जानकारियां मिलेंगी। साथ ही साथ विशेष नोट्स और कुछ कक्षाएं आपको यहाँ पर उपलब्ध होती रहेंगी। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।